Hello everyone, this is Kajal Sharma. Welcome back to my YouTube channel kajalsharmaclasses. आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं lesson plan, जिसका उप विषय यानी जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा सर्वनाम। इससे पहले वाली वीडियो में हम संज्ञा डिस्कस कर चुके हैं, संज्ञा का lesson plan. आपने वीडियो नहीं देखी है तो आप गो थ्रू कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सर्वनाम। सबसे पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जो कि lesson plan स्टार्ट करने से पहले आपको मेंशन करनी होती है, जिसमें सबसे पहले आप सब्जेक्ट बताएंगे कि सब्जेक्ट का आप lesson plan प्रिपेयर करते हो, देन आप टॉपिक बताएंगे यानी कि उपविषय जो कि रहेगा हमारा सर्वनाम। नेक्स्ट जो प्यूपिल टीचर है आप उनका अनुक्रमांक यानी जो रोल नंबर है वो मेंशन करोगे, क्लास मेंशन करोगे कि किस क्लास के लिए आप lesson plan प्रिपेयर करते हो। एक पॉइंट जो यहाँ पर मेंशन नहीं है that is duration, यानी आप किस टाइम के अकॉर्डिंग lesson plan प्रिपेयर करते हो, जिसमें आप 35 मिनट्स 40 मिनट्स के अकॉर्डिंग lesson plan प्रिपेयर करोगे। सो फर्स्ट हेडिंग है सामान्य उद्देश्य, छात्रों को हिंदी भाषा समझने के योग्य बनाना, छात्रों को व्याकरण के नियमों का ज्ञान कराना, छात्रों को हिंदी भाषा के शुद्ध रूप पहचानने के योग्य बनाना। एंड लास्ट उद्देश्य है, सामान्य उद्देश्य है हिंदी भाषा के विभिन्न कौशलों को विकसित करना, यानी जो अलग-अलग कौशल है सर्वनाम पढ़ने के बाद, हिंदी पढ़ने के बाद छात्र कौशल अर्जित कर पाएंगे। नेक्स्ट है व्यवहारगत उद्देश्य, यानी कि सर्वनाम पढ़ने के बाद छात्रों में आप क्या चेंजेस देखना चाहते हो, आपके क्या ऑब्जेक्टिव है सर्वनाम टीच करने के। फर्स्ट है छात्र सर्वनाम का ज्ञान हासिल कर पाएंगे, छात्र सर्वनाम की व्याख्या और इसके भेद बता पाएंगे, सर्वनाम शब्दों का प्रयोग दैनिक जीवन में भी कर पाएंगे। एंड लास्ट है सर्वनाम व संज्ञा शब्दों में अंतर कर पाएंगे सर्वनाम पढ़ने के बाद। नेक्स्ट पॉइंट है शिक्षण सहायक सामग्री, यानी जिन आप टूल्स का यूज़ करते हैं स्टूडेंट्स को टीच करने में, लाइक आपने चौक, बोर्ड, डस्टर या फिर सर्वनाम के चार्ट का जब आप यूज़ करेंगे आपको वो यहाँ पर मेंशन करना होता है। नेक्स्ट हेडिंग है पूर्व ज्ञान अनुमान। आप छात्रों के पूर्व ज्ञान का अनुमान लगाएंगे कि छात्रों को व्याकरण के बारे में, संज्ञा के बारे में बेसिक जानकारी है। नेक्स्ट आप करेंगे पूर्व ज्ञान परीक्षण। आप छात्रों का एक परीक्षण करेंगे यानी कुछ क्वेश्चंस पुट करेंगे जिससे आपको पता लगेगा कि छात्रों को कितनी प्रीवियस नॉलेज है टॉपिक के बारे में। नेक्स्ट है उप विषय की घोषणा। देन आप अपने टॉपिक को स्टूडेंट्स के सामने प्रेजेंट करेंगे कि बच्चों आज हम अध्ययन करेंगे सर्वनाम। नेक्स्ट पॉइंट है प्रस्तुतिकरण, जिसको प्रेजेंटेशन बोलते हैं। अब यहाँ से आपका टॉपिक का प्रेजेंटेशन स्टार्ट हो जाता है। कक्षा में सर्वनाम का चित्र, यानी आपने कोई भी चित्र बनाया है, मॉडल बनाया है, चार्ट बनाया है, उसको शो करते हुए, प्रदर्शित करते हुए छात्रों को सर्वनाम शब्द से परिचित करवाना।
वह संज्ञा से संबंधित प्रश्नों को पूछना, क्योंकि संज्ञा से ही लिंक करके, यानी संज्ञा क्या है स्टूडेंट्स की प्रीवियस नॉलेज है, यानी पूर्व ज्ञान है, आप उसी से लिंक करके कुछ क्वेश्चन पूछेंगे जिसमें आप सर्वनाम को उससे लिंक कर देंगे संज्ञा के साथ। फॉर एग्जाम्पल, मोहन एक अच्छा लड़का है, इस वाक्य में संज्ञा क्या है? तो स्टूडेंट्स ने आंसर दिया मोहन। नेक्स्ट है प्रस्तुतिकरण में आपको चार कॉलम बनाने होते हैं, जिसमें से फर्स्ट कॉलम रहता है शिक्षण बिंदु का, यानी कौन-कौन से पॉइंट्स आप स्टूडेंट्स को टीच करने वाले हैं। सेकंड है छात्राध्यापिका क्रिया, यानी जो छात्र अध्यापक हैं, जो प्यूपिल टीचर है, उनकी क्या-क्या एक्टिविटी है, छात्रों की क्या एक्टिविटी है, यानी छात्र क्रियाएं क्या है, चौक डस्टर क्रियाएं, यानी जो भी आपने ब्लैक बोर्ड पे मेंशन किया है वो कौन-कौन सी एक्टिविटी है। सो फर्स्ट आप देख सकते हैं छात्र अध्यापिका क्रिया में जो अध्यापिका है वो स्टूडेंट से यानी छात्रों से कुछ प्रश्न पूछती है। मोहन अच्छा लड़का है, इस वाक्य में संज्ञा कौन है? छात्र क्रिया में छात्र उत्तर देते हैं कि मोहन संज्ञा है। एंड यहाँ पर किस विधि का यूज हो रहा है? प्रश्नोत्तर विधि का। नेक्स्ट शिक्षण बिंदु है सर्वनाम व उसके भेद। यहाँ पर जो छात्राध्यापिका है वो सर्वनाम की परिभाषा देती है कि संज्ञा के स्थान पर जो भी इस्तेमाल होता है वो सर्वनाम कहलाता है। जैसे आराध्या गाना गाती है और वह नृत्य भी करती है, तो इस वाक्य में वह सर्वनाम है। छात्र एक्टिविटी में क्या होगा, यानी छात्र क्रिया में छात्र ध्यानपूर्वक सुनते हैं। एंड यहाँ पर जो ब्लैक बोर्ड एक्टिविटी होगी, यानी कि जो चौक डस्टर क्रिया है, वहाँ पर जो टीचर हैं वो क्या कर रही हैं, चार्ट दर्शाकर उदाहरण देना, यानी जो छात्र हैं उनको चार्ट दिखाकर जो छात्र अध्यापिका हैं एग्जाम्पल देती हैं। नेक्स्ट है सर्वनाम की परिभाषा। छात्र अध्यापिका स्टूडेंट्स को परिभाषा देती हैं सर्वनाम की। यहाँ पर जो छात्र क्रियाएं होंगी वहाँ पर छात्र अपनी उत्तर पुस्तिका में नोट करते हैं, व्याख्यान विधि का यहाँ पर इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट शिक्षण बिंदु है सर्वनाम के भेद। यहाँ पर छात्र अध्यापिका स्टूडेंट्स को यानी जो छात्र हैं उनको बताती है कि जो सर्वनाम है उसके छह भेद होते हैं। यहाँ पर छात्र क्रिया में क्या होगा, छात्र जो है वो चार्ट को ध्यानपूर्वक देखते हैं और अपनी उत्तर पुस्तिका में जो सर्वनाम के भेद हैं उनको नोट करते हैं। अब जो चौक डस्टर एक्टिविटी है यानी जो चौक डस्टर क्रिया है वहाँ पर आप लिख सकते हैं कि चार्ट पर पॉइंटर से भेदों की व्याख्या करना। जो अध्यापिका हैं वो चार्ट पर पॉइंटर से स्टूडेंट्स के सामने यानी छात्रों के सामने भेदों की व्याख्या करती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है पुरुषवाचक सर्वनाम। यहाँ पर छात्राध्यापिका स्टूडेंट्स को बताती है कि पुरुषवाचक सर्वनाम किसे कहा जाता है। यहाँ पर देखिए छात्र क्रिया में क्या होगा, छात्र दुविधा में संभावित उन्हें ना समझ में आए। अब यहाँ पर आप इस पॉइंट्स को समझने की कोशिश कीजिएगा कि जब आप lesson plan बनाते हैं, आप क्लास में जाने से पहले lesson plan प्रिपेयर करते हैं, आपको नहीं पता होता कि स्टूडेंट्स का क्या रिएक्शन होगा, आपके कॉन्सेप्ट को वो समझ पाएंगे नहीं समझ पाएंगे, तो आप अपने अकॉर्डिंग मेंशन कर सकते हो कि हो सकता है कि छात्रों को ये पॉइंट ना समझ में आए, जैसे यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। ज़रूरी नहीं है कि हर बार स्टूडेंट्स को समझ में भी आए।
नेक्स्ट यहाँ पर आप लिखेंगे जो शाम शाम पट की जो एक्टिविटी है उसमें आप लिखेंगे शामपट व कक्षा कक्ष का उपयोग। एग्जाम्पल के तौर पर जो टीचर हैं, जो छात्र अध्यापिका हैं, उन्होंने क्या किया, शामपट का भी उपयोग किया और जो कक्षा कक्ष है उसका भी उपयोग किया। नेक्स्ट है कक्षा को पुनः पुरुषवाचक सर्वनाम समझाना। छात्र जो अध्यापिका है वो कक्षा को दोबारा से पुरुषवाचक सर्वनाम समझाती है, क्योंकि हो सकता है कि शायद छात्रों को ना समझ में आया हो और यहाँ पर जो है छात्र संतुष्ट होते हैं। नेक्स्ट है संबंधवाचक सर्वनाम। अब यहाँ पर जो छात्र अध्यापिका है वो संबंधवाचक सर्वनाम के बारे में बताती हैं कि जो सर्वनाम किसी दूसरी संख्या या सर्वनाम से संबंधित हो वह संबंधवाचक कहलाते हैं, जैसे इसका, उसका, ये सभी एग्जाम्पल हैं। यहाँ पर जो छात्र हैं वो ध्यानपूर्वक समझते हैं और कुछ आंसर भी देते हैं, कुछ स्टूडेंट्स उनमें से आंसर भी देते हैं। नेक्स्ट है प्रश्नवाचक सर्वनाम। यहाँ पर जो छात्राध्यापिका है वो प्रश्नवाचक सर्वनाम के बारे में बताती हैं और छात्र क्रिया में बच्चों द्वारा उत्तर पुस्तिका में नोट किया जाता है और ध्यानपूर्वक सुना जाता है। यहाँ पर एक जो चौक बोर्ड एक्टिविटी है वहाँ पर आप मेंशन कर सकते हो कि यहाँ पर कक्षा कक्ष का उदाहरण, उदाहरणात्मक प्रयोग किया है अध्यापिका ने। नेक्स्ट है निश्चयवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम से किसी निश्चित व्यक्ति वस्तु का बोध हो उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे यह लड़की, तो यानी यहाँ पर एक निश्चित है कि यही लड़की है। छात्र उदाहरण द्वारा उचित प्रकार से समझते हैं। यहाँ पर उदाहरणात्मक शैली का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट है अनिश्चय। जिन शब्दों से किसी निश्चित व्यक्ति व पदार्थ का बोध नहीं हो पाता वह अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। नेक्स्ट है निजवाचक सर्वनाम। जिन शब्दों का प्रयोग स्वयं के लिए किया जाए उसे निजवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे आप, अपना, स्वयं। फॉर एग्जाम्पल अपना काम खुद करो, तो ये सभी निज सर्वनाम के उदाहरण हैं। छात्र यहाँ पर ध्यानपूर्वक सुनते हैं एंड कक्षा कक्ष का प्रयोग व व्याख्यान विधि का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट हेडिंग आती है पुनरावर्ती प्रश्न। पुनरावर्ती प्रश्न वो होते हैं जब छात्र अध्यापिका स्टूडेंट्स को कोई टॉपिक पढ़ाने के बाद रिवीजन करवाती हैं, रिवीजन के लिए कुछ क्वेश्चन पूछती है, उसे कहते हैं पुनरावर्ती प्रश्न, जिसमें से यहाँ पर जो अध्यक्ष छात्राध्यापिका हैं कुछ प्रश्न करती हैं छात्रों से, जिसमें सर्वनाम किसे कहते हैं उसके भेद बताएं या फिर निजवाचक सर्वनाम के उदाहरण बताएं, इस तरह के कुछ प्रश्न करती हैं। इसे कहा जाता है पुनरावर्ती प्रश्न, जिससे जो छात्र हैं उनको पूरा टॉपिक रिवाइज हो जाता है। एंड लास्ट में जो छात्राध्यापिका है वो स्टूडेंट्स को गृह कार्य देती हैं। एंड लास्ट में जो प्यूपिल टीचर हैं यानी जो छात्राध्यापिका है उनके सुपरवाइज़र यहाँ पर रिमार्क देते हैं एंड हस्ताक्षर करते हैं, जिसके लिए हमें एक कॉलम मेंशन करना होता है एंड जो डेट है वो मेंशन करनी होती है। सो आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।